हम लोग Bhagwad Gita के चौथे अध्याय के ग्यारहवें श्लोक को देख रहे हैं। सो श्रील श्रीधर स्वामी जी ने एक प्रश्न उठाया था कि भगवान आपने कहा कि वीत राग भय क्रोधा मनमया माम पाश्रितः बहवो ज्ञान तपसा पूता मत भावमागता। यानी कि जिन जो लोग पूरी तरह से राग से इनका राग निवृत्त हो गया है और इस कारण से कोई भय भी नहीं, कोई क्रोध नहीं है, और जो भगवान में एकमात्र मन को लगाए रहते हैं, भगवान के आश्रित रहते हैं, तो उनको मनमया माम बहवो ज्ञान तपस्या, बहुत से लोग ज्ञान और तपस्या के द्वारा पूता पवित्र होकर के मेरे पास आए, मत भाव को प्राप्त किए। तो क्या जो सकाम है उनका आप ध्यान नहीं रखते, क्या उनसे कोई आदान प्रदान नहीं करते हैं? भगवान कहते हैं नहीं, ये यथा मां प्रपद्यन्ते तां तथैव भजाम्यहं मम वर्त्मानुवर्तन्ते मनुष्यः पार्थ सर्वशः। तो श्रीधर स्वामी की टीका के अनुसार आपने सुना था कि निष्काम लोग जो होते हैं उन भगवान के भाव को प्राप्त करते हैं, भगवान के धाम की प्राप्ति करते हैं, और जो सकाम है वह जो इंद्र आदि देवताओं की पूजा करते हैं वह भी विभिन्न विभिन्न लाभों को प्राप्त करते हैं, क्योंकि वह भी भगवान के सेवक ही हैं, देवता भगवान के सेवक हैं। फिर आपने चक्रवर्ती बात से क्या सुना था, वो बड़ा सुंदर था कि जो भगवान के जन्म कर्म को दिव्य मानता है और इस प्रकार से भगवान की भक्ति में सेवा करता है तो भगवान उसको भी नित्य लीला में प्रवेश कर लाते हैं। यह भगवान के भक्तों की स्थिति है। ऐसे भगवान उनका भजामी अर्थात भगवान उनका उन पर अनुग्रह करते हैं। जो लोग कहते हैं कि भगवान माया से आए हैं तो उनको माया के माया में जगत में डाल देते, तो यहीं पड़े रहो, जब तुम्हारे भगवान ही माया में हैं। <laughs> भगवान, भगवान कहना तुम कह रहे हो भगवान माया में, तो तुम्हारे भगवान ही माया में, तो तुम माया के पार कैसे चले जाओगे? रहो इसी में पड़े रहो। और जो ज्ञानी भगवान को निर्-, दिव्य मानते हैं और उनके वपु में लीन होना चाहते हैं, निर्विशेष ब्रह्म निर्विशेष मुक्ति प्राप्त करना चाहते हैं, तो भगवान उनको वैसी उनकी इच्छा पूर्ण करते हैं। इस प्रकार से सुना। अब हम अलग अलग आचार्यों से सुनते जा रहे हैं। हम चक्र, हम श्रीलपाद रामानुजाचार्य की बात सुनते हैं आज। ये अर्थात मेरी शरण लेने की इच्छा रखने वाले जो पुरुष, अब इसका बड़ा सुंदर अर्थ है। ये शब्द इसमें यहां पे वर्णाश्रम का अपेक्षा नहीं की जा रही है। ये मतलब जो कोई भी, जो कोई भी भगवान श्री कृष्ण की शरण लेना चाहता है उसके बारे में बोल रहे हैं। यथा अर्थात अपनी इच्छा के अनुसार जिस प्रकार, ये ना प्रकारेण माम अर्थात मेरे रूप की कल्पना करके। अब देखिए कल्पना का अर्थ क्या होता है, देखिए कल्पना का अर्थ समझने का प्रयास किया, समझने का प्रयास कीजिए। देखिए हम लोग भगवान की दिव्य रूप को अभी पकड़ नहीं पा रहे हैं, लेकिन जो शास्त्र में वर्णन है उसके अनुसार मन में धारणा करना कि भगवान ऐसे हैं। अच्छा, कमल पत्र के समान उनकी आंखें हैं। अब कमल पत्र तो भगवान की आंखों के सामने कुछ नहीं है, लेकिन भक्त तो यहाँ धारणा करेगा ना अपने मन से, और भगवान भी प्रसन्न हो जाते हैं कि भक्त मुझ पे ध्यान कर रहा है, यद्यपि भगवान का भक्त का मन भौतिक है।
कुछ समझ पा रहे हैं मेरी बात? तो वो उसको भगवान के विशेष रूप के प्रति आकर्षण है। जैसे किसी को विष्णु स्वरूप से है, किसी को नरसिंह रूप से है, किसी को वराह देव से है, किसी को चतुर्भुज रूप से है, भगवान के अन्य रूपों से है। तो ऐसे उनकी धारणा करते हैं, भगवान ऐसे होंगे और उस प्रकार से भगवान का ध्यान करता है। तो भक्त भी यही मानता है कि भगवान का ध्यान करता हूँ, और भगवान भी यही मानते हैं कि मैं भक्त मेरा ध्यान कर रहा है। यद्यपि उसका चिंतन की लिमिटेशन है, वो भगवान को देखा नहीं, केवल धारणा कर रहा। आप लोग अच्छा कभी सोचे नहीं कि गोलोक में कृष्ण नाचते हुए कैसे दिखते होंगे? ऐसा तो ना होगा। कभी कृष्ण लौट रहे हैं गायों के को लेकर के तो कुछ तो सोचते हैं ना। अब वाकई कृष्ण तो कंदर्प कोटि कमनीय वाली रूप है, वैसा हम सोच नहीं सकते, लेकिन फिर भी सोचते हैं कि कृष्ण इस प्रकार से आ रहा है, सॉरी आ रहे हैं। ग्वाल बाल शाम की धूली गोधूली हो गई है। कई बार आप लोगों को मैं एक मेडिटेशन भी कराता हूँ कि शाम का समय हम लोग गाय जब गौशाला में थे तो गाय दौड़ रही हैं, कृष्ण आ रहे हैं, ये तो कोई भी भक्त सोच सकता है, बड़ा प्रसन्न भी होते हैं भक्त इस प्रकार सोच करके। तो इस प्रकार से कल्पना करते हैं, लेकिन ये कल्पना मनोकल्पना नहीं है, वो शास्त्र के आधार पर है। नहीं तो शास्त्र में क्यों वर्णन है भगवान के मुख ऐसा है, भगवान की पीताम्बर है, इत्यादि इत्यादि। जैसे जैसे ही बोला जाएगा कि भगवान पीताम्बर पहनेंगे तो आप पीली धोती का धारणा कर सकते हैं, लेकिन भगवान का पीताम्बर पीली धोती नहीं है। लेकिन हमने पीली धोती को देखा है तो इसलिए हम वही धारणा कर लेते हैं। समझ पा रहे हैं? तो माम बड़ा सुंदर शब्द है, अर्थात मेरे रूप की कल्पना करके। तो माम का अर्थ समझ लेना चाहिए। जैसे भगवान ने कहा पहले कि मैंने ये ज्ञान सूर्यदेव को दिया था, जबकि भगवान ने अपने विस्तार में दिया था। उसी तरह माम का अर्थ है कि मेरे किसी रूप की वो धारणा करते हैं, यानी भक्त जिस रूप के अनुसार, जिस रूप में आसक्त होता है उस रूप की वो धारणा करता है, बारंबार उसका ध्यान करता है। सब लोग समझ पा रहे हैं? बड़ा अच्छा अर्थ है ये। प्रपद्यन्ते अर्थात मेरे प्र, प्रपन्न होते हैं, शरण में आते हैं, अर्थात मेरा समाश्रयण करते हैं, मेरा आश्रय लेते हैं। तान अर्थात उनको मैं वैसे ही उनके मनोवांछित प्रकार से ही भजामी अर्थात भजता हूं, यानी दर्शन देता हूं। तब देखिए अलग अलग अर्थ में, अर्थ अलग नहीं है, अर्थ उसको थोड़ा क्लियर किया जा रहा है। यहां पे केवल भक्तों की बात हो रही है। तो अब श्रीपद रामानुजाचार्य जी कह रहे हैं, श्रीधर स्वामी ने अर्थ लिया कि भजामी अर्थात अनुग्रह करता हूं। अब यहां पर कह रहे हैं अनुग्रह करता हूं, अनुग्रह क्या है भगवान का? भगवान अपना दर्शन देते हैं। जिस रूप को देखने की लालसा भगवान के भक्तों में थी, उत्कट लालसा, उसके बिना वो जी नहीं सकते, वैसे ही रूप की धारणा, वैसे ही रूप का दर्शन भगवान दे करके उनका संत, उनको संतुष्ट करते हैं। भाई जिसकी, जिस भक्त की आसक्ति कृष्ण रूप में है तो वो तो भगवान कृष्ण का ही दर्शन करना चाहेगा ना। जैसे गोलोक के पार्षद भगवान को अब द्वारकाधीश के रूप में देखने में उनको खुशी नहीं मिलती है, बल्कि वो उनको गोलोक विहारी कृष्ण के रूप में ही देखना चाहते हैं। आप समझ ही रहोगे मेरी बात। तो उस प्रकार से जैसे जैसे भक्त प्रपन्न होता है, आश्रय लेता है उनका, उस प्रकार से भगवान उनको दर्शन देते हैं।
अब बड़े अच्छी बातें बोलेंगे। इस विषय में अधिक क्या कहना है, मेरा अनुवर्तन करना ही जिनका एकमात्र मनोरथ है। मम वर्त, मम वर्तमानुवर्तन्ते, मेरा अनुवर्तन करना ही जिनका एकमात्र मनोरथ है, ऐसे सभी मनुष्य मम वर्तम अर्थात मेरे मार्ग का, अर्थात मेरे सारे स्वभाव का, जो योगियों के भी मन वाणी से गोच, अगोचर है, सर्वशः अर्थात अपनी चक्षु आदि इंद्रियों के द्वारा सर्वथा अपने अपेक्षित स्वरूप में सब प्रकार से अनुभव करते हैं। थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए। अगर मैं कहूं कि भाई ये इस्कॉन मंदिर, यहाँ पे बैठे हैं, इस्कॉन मंदिर का मार्ग कौन सा है, तो आप कहेंगे हाँ यहाँ सीधे से जाइए, उसे बाएं लीजिए और उस करके आपको मंदिर दिख जाएगा। समझ आ गया? कुछ समझ में आ रहा है? भगवान का मार्ग मतलब उस मार्ग के अंत में कौन है? भगवान। कितना सुंदर अर्थ लिया ना, मम वर्तमानुवर्तन्ते, वो लगे रहते उसी मार्ग पे चलते हैं जहां उनको आशा है कि इस मार्ग के अंत में हमें कृष्ण, कृष्ण इस रूप में मिलेंगे। This is very nice. केवल भक्तों के बारे में बात हो रही है, वो भगवान का दिव्य सच्चिदानंद स्वरूप योगियों के लिए भी परे है, योगियों को नहीं पकड़ में आता। पंथास्तु कोटि शतसम, पंथास्तु कोटि शतसम वत्सर संप्रगम्यो, पंथास्तु कोटि शत वत्सर संप्रगम्यो, वायो रथापि मुनयो मुनिपंगवानां सोप्यस्ति सोप्यस्ति सिम्न्यविचिन्त तत्त्वे गोविंदमादि पुरुषं तमहं भजामि। मुनिगण मन की गति से या वायु की गति से अपने चिंतन को लगाए रहते हैं, लेकिन भगवान के चरण नख, चरण कमलों में जो नख हैं उनकी आ, एक मतलब क्या कहते हैं उसको, एक रिफ्लेक्शन को भी पकड़ नहीं पाते, ये स्थिति है। तो इस प्रकार से भगवान हैं। तो ऐसे भगवान के मार्ग को भक्त लोग जानते हैं। ठीक है, मिनट। ऐसे भगवान, ऐसे मार्ग को भगवान, भगवान के भक्त जानते हैं। अर्थात मेरे मार्ग का, अर्थात मेरे सारे स्वभाव का। अब इसका क्या अर्थ है? भगवान करुणा सिंधु हैं। भगवान करुणा सिंधु का क्या मतलब होता है? मतलब समझने का <laughs> मतलब समझ रहे हैं, करुणा सिंधु हैं, अनंत रूप से सुंदर हैं, अपने भक्तों से विशेष रूप से प्रेम करते हैं। ये सब बातें योगियों को समझ में नहीं आती। देखिएगा, इसका प्रमाण है ब्रह्म संहिता में फिर से। क्या श्लोक है वो? वेदेशु दुर्लभम अदुर्लभम आत्म भक्तो गो। प्रेमांजन छुरित भक्ति विलोचनेना संतः सदैव हृदयेषु विलोकयन्ति यम श्याम सुंदरमचिन्त गुणस्वरूपम गोविंदमादि पुरुषम तमहं भजामि। यम श्याम सुंदरम अचिंत गुण स्वरूपम प्रेमांजन छुरित भक्ति विलोचनेना, प्रेम के अंजन से छुरित लेपित जिनके नयन हैं। प्रेमांजन छुरित भक्ति विलोचनेना संत सदैव हृदयेषु विलोकयन्ति। ऐसे संत पुरुष सदैव ही भगवान के हृदय में दर्शन करते हैं। कैसे भगवान? यम श्याम सुंदरम अचिंत गुण स्वरूपम वो श्याम सुंदर भगवान जिनके गुण और स्वरूप अचिंत्य हैं, पर बुद्धि के परे है, इंद्रियों के परे है। इसीलिए बोल रहे हैं कि जो योगियों के भी मन और वाणी से अगोचर है, अधोक्षज हैं वो, उनको सर्वशः अर्थात अपनी चक्षु आदि इंद्रियों के द्वारा सर्वथा अपने अपेक्षित स्वरूप में सब प्रकार से अनुभव करते हैं। उसका मतलब क्या है? जैस जिस रूप में वे देखना चाहते हैं तो भगवान वैसे चक्षु के, उनके चक्षुओं के सामने वैसे प्रस्तुत होते हैं। जिस वाणी को, जिस भगवान की वाणी को सुनना चाहते हैं तो वो भगवान ऐसे सामर्थ्य भक्त में देते हैं कि वो कान से भगवान के शब्द को सुन सके। मैं भी प्रमाण दूंगा, पहले तो सुन लीजिए। जैसे भगवान को छूना चाहता है तो भगवान उसके त्वचा के विषय बन जाते हैं। भगवान के से निकलने वाली जो गंध है दिव्य, उसको भगवान भक्त की जो इंद्रियां हैं वह ग्रहण करने में सक्षम हो जाती हैं। प्रमाण नारद जी, नारद जी आप जानते तपस्या करने बैठे तो भगवान हृदय में स्फुरित हो गए थे और फिर भगवान भगवान के दिव्य रूप को अनुभव कर रहे थे, फिर भगवान ने तिरोहित कर लिया और फिर भगवान को की बात उनको सुनाई पड़ी, इस प्रकार से सुना। उसके बाद ध्रुव महाराज, ध्रुव महाराज भी भगवान के भक्ति कर रहे थे, उनके हृदय में भगवान स्फुरित हो गए, फिर भगवान सामने प्रकट हो गए। तो वहां पे बताया गया ध्रुव महाराज की सारी इंद्रियां जागृत हो गई और सारी इंद्रियां कृष्ण की सेवा में लगने के लिए उत्सुक हो गई, लालसा लालसा से युक्त हो गई, अत्यंत उत्कट लालसा। वो चौथे स्कंद में आएगा। आंखें देखना चाहती थी, जैसे कहते हैं ड्रिंकिंग, देखना नहीं, एक होता है देखना, होता है पीना, ऐसे कहना चाहिए। कानों से भगवान के शब्द सुन रहे थे, ऐसे करके अद्भुत। और उसी प्रकार से जैसे हम देखते हैं चार कुमारी भगवान का दर्शन करने के लिए वैकुंठ तक पहुंचे, तो वहां पे भी भगवान के चरणों से निकलने वाली तुलसी मिश्रित ग्रंथ इतनी अद्भुत लगी कि उनका सारा जो निर्विशेषवाद था उसके प्रति आसक्ति उनकी समाप्त हो गई। तो आप समझ पा रहे होंगे कि वह इस मार्ग के द्वारा चलते हैं, उस मार्ग भक्ति मार्ग पर चलते हैं जिसके द्वारा भगवान अंततो गत्वा दर्शनीय हो जाते हैं, स्पर्श के विषय हो जाते हैं, घ्राणेन्द्रिय के विषय होते हैं, सभी इंद्रियों के द्वारा वह दोषित भगवान उनके अंदर आ जाते हैं। अंदर आते हैं मतलब उनकी रेंज में आ जाते हैं। इसी पे आचार्य ने कहा बड़ा सुंदर कि ब्रज कितना अद्भुत है। वो भगवान जो अधोक्षज हैं अर्थात इंद्रियों के परे हैं, वो भगवान गोवत्स, गाय के वत्स ने बछड़े, बच्चे को बछड़ा कहते हैं। तो जब छो, कृष्ण छोटे हैं तो बछड़े की पूंछ पकड़ लेंगे और बछड़ा जो है वो खींचेगा। तो बछड़ा जब भागे भागेगा तो वो कीचड़ में लेटेंगे, क्या कहेंगे, घिसटेंगे कृष्ण, घसीटे जाएंगे। तो क्या ब्रज कितना अद्भुत है कि वो अधोक्षज भगवान जो योगियों की इंद्रियों के परे हैं, ब्रज में गोवत्स इंद्रियों के बच्चों से भी घसीटे जा रहे हैं। <laughs> गो का अर्थ इंद्रिय भी होता है ना, गोदास और गोस्वामी। तो गो मतलब इंद्रियां, तो इंद्रियों के बच्चे भी भगवान को जो कि इंद्रियों के परे हैं उनको घसीटते हैं ब्रज में। ये भक्तों का प्रेम है यहाँ पे। और कृष्ण छोड़ते भी नहीं है, वो सोचते हैं कि छोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, तो छोड़ते भी नहीं है, रो, आ, रोते भी रहते हैं और कृष्ण घसीटती रहती हैं। तो इस प्रकार से प्रेम के कारण भक्त के हृदय में वो आ जाते हैं। न सिर्फ हृदय में आते हैं अपितु सारी इंद्रियों के वशीभूत हो जाते हैं। भक्त की सारी इंद्रियां भगवान के द्वारा जीती जाती हैं और भगवान हर भक्त की हर इंद्रिय से जीते जीत लिए जाते हैं, पकड़ में जाते हैं। बहुत अच्छा है। जो इस प्रकार से शरण भगवान की लेता है तो भगवान इस प्रकार से आदान प्रदान करते हैं। इसके बाद एक श्लोक हमने यहाँ पे रखा है नोट के रूप में, ये बहुत सुंदर है और ये ब्रह्मा जी ने बोला। देखिए, मैं बार बार इस बात को बताता रहता हूँ कि ब्रह्मा जी ने बहुत से लोगों को सिद्धि प्राप्त करते हुए देखा है। ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा, क्योंकि हमारा संशय फिर कभी बनेगा नहीं कि क्या हम सिद्ध होंगे या नहीं होंगे। क्या भागवत सुन करके, गीता भागवत सुन करके, जप करके ही हम सिद्ध हो जाएंगे? ये संशय मन में किसी के आ सकता है। तो नार ब्रह्मा जी यहाँ स्पष्ट बता रहे हैं, ये भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं। मेरे पीछे बोल पाएंगे? बहुत अच्छा श्लोक है, है माइक और बहुत सुंदर श्लोक है, बहुत अच्छा। इस पे मैंने एक बार भरतपुर में एक छोटी सी क्लास दी थी, लादनी माता जी के घर पे दिया था क्लास। लेकिन एक दिन कभी पूरा टीकाओं के संग, अनुवाद के संग पढ़ाएंगे। आज तुम खाली इसका अनुवाद पढ़ रहे हैं, खाली गा लीजिए साथ में। तो श्लोक दिख रहा है आपको? त्वं भक्ति योग परिभावित हृत सरोज,
त्वं भक्तियोग परिभावित हृत्सरोज,
आस्ते श्रुते क्षित पथो ननु नाथ पुंसा,
आस्ये श्रुते क्षितपथो ननु नाथ पुंसाम्,
यद्यद्धियात उर्गाय विभावयन्ति,
यद्यद्धियात उरुगाय विभावयन्ति,
तत्तद्वपुः प्रणयसे सदनुग्रहाय,
तत्तद्वपुः प्रणयसे सदनुग्रहाय।
त्वं भक्ति योग परिभावित हृत सरोज,
त्वं भक्तियोगपरिभावितहृत्सरोज।
आस्ते श्रुते क्षित पथो ननु नाथ पुंसा।
आस्ये श्रुते क्षितपथो ननु नाथ पुंसाम्।
यद्यद्धियात उर्गाय विभावयन्ति।
यद्यद्धियात उरुगाय विभावयन्ति।
तद्वपुः प्रणयसे सदनुग्रहाया।
तत्तद्वपुः प्रणयसे सदनुग्रहाय।
शब्द देखिए, सद अनुग्रहाय, अपने भक्तों पे कृपा करने के लिए। और यद यद धियात उरुगाय विभायंती, जिन उरुगाय जिनकी कीर्ति बहुत ज्यादा गाई जाती उन भगवान। अरे भाई पानी के चक्कर में क्यों पड़े, इतना डिस्टर्ब क्यों करते हैं क्लास में? हम राजस्थान में बैठे हैं, आपको बोला पानी लाने के लिए, इट्स ओके ना, फ्लो मत तोड़िए। जब सेवा जो से, अब देखो मेरा फ्लो टूट जाता है, सुन लो भाई क्लास में इतना जरूरत नहीं है, बता दूंगा कुछ जरूरत होगी तो। तो जो हमने श्लोक यहाँ गीता का सुना, यही श्लोक भागवत का, पहले अनुवाद पढ़ता हूँ फिर आपको मैं संस्कृत समझाता हूँ। एकदम देखिए कि राम श्रीपाद रामानुजाचार्य जो बात बोल रहे हैं वो ब्रह्मा जी की बात बोल रहे हैं। देखिएगा, हे प्रभु, भगवान ब्रह्मा जी भगवान को बोल रहे हैं, आपके भक्तगण प्रामाणिक श्रवण विधि द्वारा कानों के माध्यम से आपको देख सकते हैं। तो जिस मार्ग के बारे में आप भक्त लोग जानते हैं वह कोई कल्पना नहीं है। जैसे मैं कहूं कि यहां से भरतपुर का रास्ता कहां जाता है, तो आपने आपका देखा हुआ मार्ग है, तो मैं आपसे पूछूंगा आप भरतपुर के रहने वाले हो, तो मैं कल्पना नहीं करूंगा भरतपुर जाने के लिए कि कौन सा कल्पना, इधर जाना इधर था और मैं उधर, उधर कहां से इधर, इधर क्या होगा ईस्ट, मैं पूर्व की दिशा पकड़ लूं, जबकि Vrindavana से वेस्ट की दिशा में है भरतपुर। अब मैं पकड़ लूं ईस्ट की दिशा, अपने मनोकल्पना से तो नहीं पहुंचूंगा ना भरतपुर, हिमालय पहुंच जाऊंगा। तो यहां बहुत सुंदर है, आपके भक्तगण प्रामाणिक श्रवण विधि द्वारा, परंपरा में जो ज्ञान है उसके द्वारा कानों के माध्यम से आपको देख सकते हैं। ये कैसे देख सकते हैं? देखिए भगवान इसलिए भगवान सब जगह है, लेकिन अविद्या की कवरिंग के कारण नहीं दिख रहे। तो जब व्यक्ति श्रवण कीर्तन प्रमाणिक रूप से करता है तो उसका हृदय साफ हो जाता है और इस तरह उनके हृदय विमल हो जाते हैं तथा आप वहां पर अपना स्थान ग्रहण कर लेते हैं। तीन बात, सुनना होता है प्रमाणिक विधि से, ठीक, और प्रमाणिक विधि से सुन रहे तो उद्देश्य क्या है? एक दिन भगवान का दर्शन हृदय में हो जाए, ठीक है। दूसरा, सुनने से हृदय विमल हो जाता है, और जब विमल हो जाता है तो भगवान कहते हैं अब न जा रहा हूं मैं, <laughs> अब मैं बैठ गया यहाँ पे, अब नहीं लूंगा मैं। और यही तो भक्त लोग गाते रहते हैं, मम मन मंदिरे रहु निशिदेन कृष्ण मुरारी श्री कृष्ण मुरारी, भक्ति प्रीति माला चंदन तुमी नियो है नियो कृष्ण नंदन, कृष्ण नंदन, ऐसे कुछ है ना।
नयन जमुना भय भर अनिवार, सुंदर हे मनहारी, कृष्ण मुरारी, श्री कृष्ण मुरारी। तो भक्त लोग अपने हृदय को शुद्ध करने के लिए क्यों इतने उत्साहित रहते हैं? क्यों उत्साहित रहते हैं बताइए? ताकि भगवान एक बार आ जाए तो फिर अभी मंगल आरती कभी बंद ही ना हो। What a state, नहीं? और ये भागवत में ही प्रमाण है इसका। धौतात्मा पुरुष एकम पादम एकम, धौतात्मा पुरुषम पादम एकम न मुंचति। एक बार भक्त का हृदय श्रवण कीर्तन के द्वारा शुद्ध हो गया तो पादम एकम न मुंचति, भगवान के चरण कमल को एक चरण एक क्षण के लिए भी नहीं छोड़ता। इतने आनंद से बैठते, समझने का प्रयास कीजिए भगवान कैसे हैं। भगवान है सच्चिदानंद। तो जब वे अपने रूप को हृदय में हमारे प्रकाशित करते तो क्या अर्थ है? भक्त को अत्यधिक आनंद की अनुभूति होगी, उसका मन और कहां जाएगा बताइए? कहीं जा सकता है? जहां से असीमित आनंद मिल रहा है वही तो मन जाएगा ना। तो इसलिए तीसरी पॉइंट यह है कि भगवान अपना स्थान ग्रहण कर लेते हैं, यानी जो उसने रूप सुना भागवतम से वही रूप साक्षात उसको दिव्य प्रत्यक्ष के रूप में स्फुरित होने लगा। आप अपने भक्तों पर इतने दयालु हैं। अनुग्रहामी, क्या शब्द था यहाँ पे गीता में, क्या सुना? भजामी। ये यथा माम प्रपद्यन्ते ताम तथैव भजामि हम, ताम तथा एव, उसी प्रकार से मैं भजामी अर्थात अनुग्रह करता हूं। यहां लिखा क्या है? आप अपने भक्तों पर इतने दयालु हैं, सेम कि आप अपने को उस अध्यात्म के विशेष नित्य रूप में प्रकट करते हैं जिसमें वे सदैव आपका चिंतन करते हैं। समझ में आ रहा है गीता के श्लोक से लिंक्ड है कि नहीं? ये यथा माम प्रपद्यन्ते ताम तथैव भजामि हम। श्रीपद रामानुजाचार्य जी क्या कह रहे हैं? जिस प्रकार से भक्त लोग ध्यान करते हैं भगवान का, उसी प्रकार से उसी विग्रह को भगवान प्रस्तुत करते हैं। अच्छा ऐसे समझिए आप, <laughs> बहुत ही मैं लौकिक उदाहरण दे रहा हूं कि आपकी मान लीजिए खूब इच्छा हो कि कढ़ी चावल खिलाया जाए, तो कोई कढ़ी चावल ला के दे तो आप अनुग्रह मानेंगे कि नहीं? आप कभी ऐसा हुआ कि आप सोचे थे कि कोई फीस्ट पे बुलाएगा, आप कहें कि आप, आप सोचे थे ये बनाएगा वो बनाएगा, बना कुछ और दिया उसने, वो अपने हिसाब से बना दिया कि हाँ मान लीजिए एक बार हुआ हमारे सामने बहुत सीनियर वैष्णव थे, वो <laughs> भक्त घर में गए, मैं भी था वहां पे, तो उस भक्त ने बना दिया था क्या लिट्टी चोखा है सब। वो भक्त महाराज जी थे, वो रोटी चावल सब्जी खाने वाले थे, तो वो लिए थोड़ा थोड़ा बाद में गुस्सा हो गया, कहे ये क्या बना दिया। अब जो बनाने वाला था तो वो तो सेवा नहीं कर पाया ना, तो वो तो सेवा नहीं कर पाया ना। तो अब जिस रूप की अत्यंत उत्कट लालसा भक्त को है, भगवान जानते हैं कि ये देखेगा तभी सुखी होगा, इसीलिए भगवान उसी रूप को प्रकट करते हैं। कितने पर्सनल है, आप ये देख रहे हैं कि अनंत जीव हैं और सभी जीवों का भगवान के एक विशेष रूप से आकर्षण है, तो भगवान उस उस रूप को प्रकट करते हैं। ये समझ में आ रहा है, इसे दिख रहा है कि भगवान का एक विशेष प्रेम है हर जीव से, आपके, आपसे, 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 आपसे। ये दिख रहा है कि जिस रूप को एग्जैक्टली आप देखना चाहते हो, जैसे आप देखिए मंदिर में भी तीनों विग्रह हैं, कोई गौर निताई से अधिक आकर्षित है, कोई कृष्ण बलराम से अधिक आकर्षित है, कोई राधा श्याम सुंदर से अधिक आकर्षित है। तो जब वो शरीर छोड़ेंगे तो वही रूप भगवान प्रकट, प्रकट करते हैं। This is very personal, ये समझने का प्रयास कीजिए।
कि भगवान हम सब लोगों को सामूहिक रूप से प्रेम करते हैं और व्यक्तिगत रूप से भी प्रेम करते हैं। हो सकता हो कभी आप लोगों को लगता हो हमसे ये गलती हो गई, अब भगवान हमारी सेवा स्वीकार नहीं करेंगे। क्यों नहीं करूंगा? <laughs> भगवान की तरफ से क्यों नहीं करूंगा? पूतना हो, पूतना हो तुम, पूतना तो नहीं हो, जहर तो नहीं दिया आपको। अच्छा एक चीज बताओ, आज तक की बहुत गलतियां होंगी, कभी भगवान को जहर देने की गलती तो नहीं हुई ना? ऐसा गलती तो कभी नहीं की। आज ही मैं भोग लगा रहा था, पानी का ग्लास दिया ही नहीं, बाद में कहा सॉरी भगवान <laughs> पूरा ऑफरिंग हो गया, नहीं बाद में पानी दे ले लीजिए, आपको खिचड़ी गर्म लग रही होगी, कोई दिक्कत, जस्ट इसलिए एक पानी का ग्लास तो रहता है। बट इसका मतलब ये नहीं कि अच्छा तूने पानी नहीं दिया निकल जाए यहां से, कहाँ निकालेंगे? अब भगवान तो यह भी नहीं कर सकते कि निकल जा मेरे घर से, ये सब कुछ तो नहीं कहा है, निकल जाओ घर, चले जाओ अपने चाचा के पास, कुछ नहीं, वही तो है माता धाता पितामह। कृष्णा इज वेरी नाइस। ये एक बार आपको समझ में आ जाए ना, हम लोग को समझ में आ जाए कि कृष्ण हमसे व्यक्तिगत रूप से प्रेम करते हैं, बहुत आप, हम बहुत इमोशनली इन्वॉल्व हो जाएंगे हम कृष्ण से। अब मेरी बात समझ पा रहे हैं? सामूहिक रूप से भी प्रेम करते हैं और व्यक्तिगत रूप से भी प्रेम करते हैं। और जब आपसे प्रेम कर रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आपसे नहीं कर रहे हैं, वो सबके लिए बराबर है। अब मैं आपकी तरफ देख रहा हूं तो इधर नहीं देख सकता, आपकी तरफ देख रहा हूं तो इधर नहीं देख सकता, जूम देख रहा हूं तो जूम पे तो क्या चार पांच लोगों के साथ देख सकता हूं, ऐसे हो सकता है। जूम भी हो जाता है, मान लो मैं मुस्कुराऊं तो लोग कोई व्यक्ति सुनेंगे अच्छा आप हमको देख के मुस्कुरा रहे हैं, या हो सकता है कि कोई व्यक्ति जो लीडर है वो मुस्कुरा रहा है जूम पे, तो बाकी लोग सोचेंगे हमको, हाँ हमको, हम शायद हम पर हमको देख के मुस्कुरा रहे हैं, ये जूम पे ऐसा हो सकता है। लेकिन कृष्ण वाकई ऐसा कर सकते हैं कि हर व्यक्ति सोचेगा कि वो मेरी तरफ ही देख रहे हैं। ये बहुत अच्छा है। आप देख रहे हैं ये श्लोक दिखा रहा है, ये गीता का भी श्लोक और ये भागवत का श्लोक भी दिखा रहा है कि भगवान बहुत ही व्यक्तिगत हैं अपने आदान प्रदान में। ये यथा माम प्रपद्यन्ते ताम सतैव भजाम्यहम्। गीता भूषण टीका। आपके जन्मादि नित्य एवं मनोज्ञ है। मनोज्ञ मतलब मन को अत्यंत सुख देने वाले हैं, आप सर्वेश्वर हैं। और यह मेरे द्वारा किंचित मात्र अवगत है, अर्थात कुछ कुछ समझ रहा हूं मैं। और मैंने श्रुतियों से सुना है कि अंगुष्ठ मात्र होते हुए भी, यानी कि आंख अंगूठे के साइज के बराबर होते हुए, आप लोगों ने श्रीमद् भागवत में सुना है, हृदय में, हृदय अवकाश, हृदय के स्थान में भगवान अंगूठे के साइज के बराबर विद्यमान रहते परमात्मा के रूप में। अंगुष्ठ मात्र होते हुए भी आप जन्मादि से शून्य ईश्वर हैं। हैं छोटे साइज के लिए, काम छोटा नहीं है, ये बोल रहे हैं। इसलिए आपके विभिन्न स्वरूपों की पूजा की विधि, विधि भी विभिन्न होगी। समझ में आ रहा है आप लोगों को ये बात? कह रहे हैं कि मैं समझ रहा हूं कि आपके जन्मादि नित्य हैं, मनोज्ञ हैं, मन, सर्वेश्वर हैं, और मैंने यह भी सुना कि आप छोटे हैं और जन्मादि से शून्य हैं और आपके विभिन्न प्रकार के स्वरूप हैं, तो लगता है कि सबकी विधि अलग अलग होगी। तो उस पर उस पर कुछ बोलते हैं। नोट यहां पे दिया गया, आंगुष्ठ मात्र पुरुषस मध्य आत्मनि तिष्ठति, भगवान अंगूठे के आकार में शरीर में निवास करते हैं, कठोपनिषद।
अगर मान लो ऐसा व्यक्ति सोचे तो क्या कह रहे हैं, देखिए मैं सर्वेश्वर हूं, भगवान बोल रहे हैं, परंतु मेरे बहुत से रूप हैं जैसे वैदुर्य मणि होती है, और निश्चित ही मैं भक्तों पर साक्षात अनुग्रह करता हूं। भजामी, जिस भावना के अनुसार मेरा, मेरा, वे मेरा भजन करते हैं। तो देखिए कोई अगर नरसिंह देव का सेवा कर रहा है तो वो भी भगवान कृष्ण की पूजा कर रहा है, लेकिन भगवान श्री कृष्ण का नरसिंह रूप उसे पसंद है। भगवान श्री राम भगवान कृष्ण के एक विस्तार है, रामादि मूर्ति शुकला नियमेन तिष्ठन नानावतार मकरोद भुवनेषु कंटु किंतु कृष्ण स्वयं संभवत परम पुमानियो गोविंदमादि पुरुषम तमहं भजामि। आप समझ पा रहे हैं, भगवान श्री कृष्ण के जो भी विष्णु स्वरूप है उनकी पूजा में भेद नहीं है। पूजा सब भगवान विष्णु भगवान की पूजा कर रहे हैं, लेकिन विभिन्न रूपों के अलग अलग प्रकार से आकर्षण के कारण प्रेरित होकर के व्यक्ति कार्य कर रहा है। तो समझ में आ रहा है, मैं उन पर कृपालु होने के कारण उनके समक्ष प्रकट होता हूं जैसा उनका भाव होता है। एवं शब्द और किसी भी प्रकार की संभावना को निरस्त करता है। ये यथा माम प्रपद्यन्ते ताम तथा एव भजामि। कितना सुंदर शब्द है, अभी तक ध्यान नहीं देना इसके ऊपर। देखिए एवा पे फोकस कर रहे हैं। ताम तान तान तथा एव, वैसे करता ही हूं, अनुग्रह करता ही हूं। इसीलिए भगवान श्री कृष्ण का एक नाम है प्रसिद्ध, उनका नाम है अच्युत, अर्थात जो अपने भक्तों पे अनुग्रह करने से कभी नहीं चूकते। और समझना चाहिए कि जब भगवान अनुग्रह करना चाहते हैं तो कोई व्यक्ति उसका विरोध भी नहीं कर सकता, क्योंकि भगवान सत्य संकल्प है, सर्वेश्वर है। तो यदि भगवान चाहें कि वह अपना दर्शन हमको दें तो कोई तरीका नहीं है कि व्यक्ति रोक सके, कोई भी व्यक्ति रोक सके। This is very nice. यह सभी मनुष्य अपनी अनादि प्रवृत्त उपासना परंपरा से अनुकंपित होकर उस उपासना के मार्ग का अनुसरण करते हैं जिसके बहुरूप हैं और जो मुझ एक के ही बहुरूपों के लिए होते हैं। थोड़ा समझ में आने का, समझने का प्रयास कीजिए कि हो क्या रहा है। हम लोग गौड़ीय वैष्णव परंपरा से हैं, तो हमारा कहाँ शुरू हो रही? ब्रह्मा जी से। अगर इस सृष्टि की बात करें तो, तो ब्रह्मा जी से शुरू हो रही, ब्रह्मा जी को ज्ञान दिया भगवान ने, लेकिन ये जो ज्ञान है भगवान श्री कृष्ण का, ये अनादि है। भाई ज्ञान भगवान की प्राप्ति का तो तभी दिया जाएगा ना जब सृष्टि होगी। क्या कर पाना है? जब सृष्टि नहीं है, निष्प्रपंच अवस्था है, तो उस समय तो ज्ञान किसी को नहीं दिया सकता ना, हाँ या ना? सो सिंपल है ना। <laughs> उस वक्त तो क्या, जब कोई सारे जीव महाविष्णु में या गर्भोदकशायी विष्णु में है सुप्त अवस्था में, तो क्या ज्ञान देंगे? अब गीता क्लास तो तभी दी जा रही ना जब मैं जगा हूं और आप जगे हैं, और दोनों ही लोग जब रात के बारह बजे सो रहे थे तब तो गीता क्लास नहीं हो सकती ना।
गीता का ज्ञान तो शाश्वत है, लेकिन तब तो श्रोता और वक्ता दोनों को जागृत रहना पड़ेगा ना, तो महाविष्णु भी सो रहे हैं <laughs> और जीव भी सो रहे हैं, तो कैसे ज्ञान प्राप्त होगा? तो जब सृष्टि होती है तब भगवान ब्रह्मा जी के ज्ञान हृदय में ज्ञान प्रकट करते हैं और वहां से परंपरा चलती है। तेन ब्रह्म हृदय आदि कव्ये मुह्यन्ति यत सूर्या। मेरी बात है सबको समझ में आ रही है? Not nothing very easy. तो अब बड़ा इंटरेस्टिंग है, कभी कभी लोग कहते हैं कि मान लीजिए कोई भगवान नरसिंह का भक्त है और भगवान कृष्ण का भजन कर रहा है। अरे मान लीजिए वाला हिसाब किताब नहीं है, जीव का स्वरूप फिक्स्ड है, तो भगवान भी तो अंदर बैठे हुए हैं ना। भगवान उसको प्रेरित करते हैं कि तुम एक कृष्ण भक्त गुरु के पास जाओ। जो भगवान श्री राम के भक्त हैं शाश्वत रूप से, तो उनको भगवान ऐसी व्यवस्था करेंगे कि वो भगवान श्री राम का जो भक्त है ऐसे गुरु के पास जाएंगे। इसे स्वीकार करने में क्या कठिनाई है, आप बताइए? नहीं तो सारे ही लोग इस्कॉन के डिवोटी क्यों नहीं हो गए या गौड़ीय वैष्णव संप्रदाय में क्यों नहीं आ गए? सबकी अलग अलग भावना है और भगवान उस प्रकार से उनको प्रेरित करते हैं। ईश्वर सर्वभूतानां हृदय अर्जुन तिष्ठति रामयन सर्वभूतानि यंत्र रूढ़ानि माया। सबके हृदय में भगवान बैठे हुए हैं और व्यक्ति को प्रेरित कर रहे हैं। इसलिए वैष्णवों में भी ऊंच नीच का भाव नहीं देखना चाहिए कि वो तो विष्णु स्वरूप को देखते हैं, वो तो हमसे नीच हैं, ये सब नहीं सोचना चाहिए, गलत है, बिल्कुल गलत है, अपराध भी है। भगवान उन लोगों को उस प्रकार से प्रेरित कर रहे हैं क्योंकि जीव उस प्रकार से उसकी उसकी स्थिति है और वहां पे वो वैकुंठ जाने के लिए मान लीजिए उसकी रुचि है तो वैकुंठ जाएगा, उसकी उस प्रकार से एस्पिरेशन है। समझा पाया मैं सबको? हम लोग बाई एक्सीडेंट भक्ति में नहीं आए हैं, वो भी कृष्ण भक्ति की जो Radha Krishna की उपासना है उसमें बाई एक्सीडेंट नहीं आए। सभी भक्तों को चूज किया गया। कठिनाई यह है कि हम अपने सौभाग्य को नहीं समझ पा रहे हैं। हम में से कोई भी व्यक्ति गोलोक के बारे में सोचता भी नहीं था। I think this is pretty easy to understand. Golok Vrindavan जैसा कोई स्थान है उसके बारे में कोई सोचता भी नहीं था। देखिए हम श्रवण नहीं करें तो सोचेंगे भी नहीं। कुछ कितनी बार सोचते हैं गोलोक वृंदावन के बारे में प्रतिदिन में? ये देख रहे हैं श्रवण कीर्तन का कितना कितना प्रबल प्रभाव है। जो हमारा स्थान है नित्य, जहां हमने पहुंचना है, उसके बारे में हम सुनते नहीं है, सोचते नहीं है। और कितना इंटरेस्टिंग, और जिस स्थान को छोड़ना ही है उसके बारे में बहुत चिंतित रहते हैं। कितना हम लोग क्या, हम मैं अपने को इंक्लूड भी कर रहा हूं उसमें, कितना बड़ा ज्ञान है। ट्रेन में जब बैठे रहते हैं, ठीक है पता है फर्स्ट क्लास की बोगी है, सेकंड क्लास की बोगी है, लेकिन कभी भूल जाते हैं कि आपका स्टेशन कहाँ उतरना है, आपको बताइए।
कभी मान लो कहीं घर से घर के लिए लौट रहे हो तो क्या भूल जाते हैं कि घर घर जाके पहुंचना है? कभी नहीं भूलते, चाहे फर्स्ट क्लास में हो, चाहे सेकंड में हो, चाहे थर्ड में हो, चाहे स्लीपर में हो, चाहे आ, कौन सा होता है उसके नीचे जनरल डब्बा। समझ गए होंगे। यहाँ कोई व्यक्ति गरीब हो, अमीर हो, चाहे किसी भी स्थिति में हो, लेकिन वो सभी भूले हुए हैं कि उनका नेक्स्ट स्टेशन कौन सा है। This is very nice, nice means observation ना। तो मैं खाली ये बोल रहा हूं कि गोलोक जाने की जो परंपरा है, गोलोक जाने के साधन जो Hare Krishna मंत्र दिया गया है, Radha Krishna स्थलम लभेत, ये शब्द है, बत्तीस अक्षरों का ये महामंत्र, ये गोलोक की प्राप्ति कराएगा। ये हम लोग सुन चुके हैं ना, पद्म पुराण से था कि अग्नि पुराण से था, एक श्लोक, बत्तीस अक्षरों का ये महामंत्र ये गोलोक की प्राप्ति कराता है, Radha Krishna स्थलम लभेत, ये एकदम स्पष्ट शास्त्र में लिखा गया। तो क्यों दिया जा रहा है और हमारे पास ही क्यों आ रहा है और हमारी श्रद्धा इसमें क्यों बनी हुई है? उत्तर समझ रहे हैं स्पष्ट? क्या उत्तर है? क्योंकि हम लोगों को गोलोक जाना है। <laughs> और हो सकता है आप लोग सोचते हैं शक्ल देखी है, <laughs> नहीं, पहली बात तो अपनी शक्ल देखी नहीं हमने, तो देह कोई देख रहे हैं। तुम गोलोक जाओगे? हाँ जाएंगे। नहीं जाना होता तो ये Hare Krishna मंत्र दिया क्यों गया होता? और कृष्ण के ही प्रति आकर्षण करने का प्रोसेस क्यों दिया गया होता? मैं समझाने का प्रयास कर पा रहा हूं आप लोगों को। ये यथा माम प्रपद्यन्ते, जो जिस प्रकार आप लोगों अगर बातें करने तो आप बाहर जा सकते हैं, ठीक है। जो जिस प्रकार से मेरी शरण में आता है, तो प्रश्न बनेगा ना कि ये विभिन्न प्रकार से लोग शरण में क्यों जा रहे हैं? तो भगवान जानते हैं ना कि हमारा सबका स्वरूप क्या है। तो अब उस स्वरूप को भगवान भी तो जागृत कराना चाहते हैं कि नहीं कराना चाहते? मैं आपको सच्ची घटना बता रहा हूं। गोप कुमार जी विष्णु लोक में पहुंचते, कहते आप भी थे क्या वहां पे? <laughs> नहीं, शास्त्र से बता रहा हूं, बड़ा इंटरेस्टिंग है। गोप कुमार जी विष्णु लोक में पहुंचते, वही कृष्ण है विष्णु स्वरूप में, और वो गोलोक गोप कुमार बोलते स्वागतम स्वागतम, और कहते हैं कि देखो मेरी बड़ी इच्छा थी कि तुम वापस आ जाओ, और मैं हर जन्म में सोचा करता था कि कम से कम इस जन्म में तो तुम मेरी तरफ देखोगे, और इस इच्छा ने मुझे बंदर की तरह नचाया। हम भगवान भगवान बोल रहे हैं, समझ रहे हैं ना, एक जीव कितना महत्वपूर्ण हो सकता है भगवान के लिए, बताइए। अनंत अनंत असंख्य जीव हैं, और वह जीव को भगवान बोल रहा है कि मेरे को बंदर की तरह नचाया। मैं मेरा पता नहीं कब टाइम मिलेगा पढ़ाने का, पर आप लोग चकित हो जाके, आप लोग कभी सोचेंगे कि कृष्ण इतने आग्रही हो सकते हैं वापस पढ़ाने के लिए? मी how can be, ऐसा कैसे हो सकता है? क्यों सुमुख प्रभु आप सोचते हैं ऐसा? कृष्ण हाँ हाँ बोल रहे हैं, हाँ हाँ कुछ नहीं, यहाँ जब हाँ बोले तो हाँ बोल देना चाहिए, ना बोले तो ना बोल देना, पार हो जाए क्लास, कुछ नहीं सोचते। अगर बोल दें कि अभी भारत के प्राइम मिनिस्टर आपको चाहते हैं मिलने के लिए आपको, तो कहीं दौड़ के जाएंगे कि नहीं जाएगा? अरे भारत के प्राइम मिनिस्टर, कुछ फायदा हो जाएगा।
शास्त्र सुनना चाहिए, सनातन गोस्वामी शास्त्र को लिखे। और फिर भगवान ने कहा, मैं सोच रहा था कि जिन कर्म के सिद्धांतों को मैंने स्वयं ही बनाया है उनको तोड़ करके मैं तुम्हें अपने पास कैसे लाऊं, क्योंकि भगवान को मर्यादा का पालन करना होता है। फिर मुझसे तुम्हारा विरह देखा नहीं गया, सहा नहीं गया, तो मैंने तुम्हें कर्म, तुम्हारे कर्मों को बाईपास करके गोवर्धन में जन्म दिया। गोप कुमार यहाँ पे गो, आप लोग प्लीज बाहर चले जाइए, आप लोग बार बार डिस्टर्ब कर रहे हैं, बाहर जाके चले, बाहर चले जाइए। तो गोवर्धन में उन्हें, उनको जन्म दिया। उसके बाद स्वयं श्री कृष्ण भगवान जयंत नाम से उनके गुरु बनते हैं, उनको मंत्र दीक्षा देते हैं। सो पर्सनल, मैं स्पष्ट लिखा है जयंत नाम से उनके गुरु होते हैं और वो स्वयं आकर उनको दीक्षा देते हैं। और ऐसे हमेशा नहीं होगा कि गुरु जो है वो विष्णु तत्व हो, सो स्पेशल। और हर जीव इस प्रकार से बहुत स्पेशल है। इसीलिए तो बड़ा आश्चर्य होता है कि क्यों हम किस झगड़े टंटे में पड़े हुए हैं, इन द सेंस कि बड़ी स्थिर भाव से भगवान श्री कृष्ण का भजन करना चाहिए और पार हो जाना चाहिए। एक्चुअली प्रभुपाद अच्छा बोल रहे थे आज, कह रहे थे भाई देखो तुम भक्ति करोगे तो तुम्हें सारा जगत तुम्हारा दुश्मन बन जाएगा, ऐसा बोलते हैं। मेरे पास अभी लेक्चर है इंग्लिश में सुना था, if you do bhakti the whole world will become your enemy. Prabhupada example देते प्रहलाद महाराज का कि प्रहलाद महाराज बेचारे क्या किया, कर भी क्या सकते थे, किए क्या, भगवान की स्मृति, भगवान का स्मरण कर रहे हैं। अब स्मरण करने में भी दिक्कत है। अब छोटे बच्चे सामने आए हैं, इनका कोई अहित करना चाहेगा? कोई नहीं करना चाहेगा। प्यारे प्यारे बच्चे बैठे हुए हैं और वो विष्णु का स्मरण करेंगे तो, तो और खुश होंगे ना। और विष्णु का स्मरण कर रहे हैं मात्र से उनको क्या क्या नहीं सहन करना पड़ा, और वो बच्चा कर भी क्या सकता था। और अद्भुत बात यह कि दोनों जगह कुछ नहीं कर सकता था। वह भगवान का स्मरण करने में भी विवश थे, कुछ और कर नहीं सकते थे, और ये भी विवश थे कि अपने अपने, अ, अपनी रक्षा करने में विवश थे, कुछ नहीं कर सकते थे। वो बोलते हैं कि मेरे पास सामर्थ्य नहीं है कि, बहुत अच्छा बोलते हैं कि मेरे पास सामर्थ्य नहीं है कि जो हाथी मेरे पर पांव रख रहा है उसको मैं रोक सकूं, मैं इतना ही सामर्थ्य है कि मैं भगवान का स्मरण कर सकूं। और आप जानते हैं कि जब भगवान का स्मरण इतना तीव्र था उनका, भगवान की कृपा से ही कि जब हाथी पांव रखता तो उसको लगता कि मैं लोहे के कीलों के ऊपर पांव रख रहा हूं, वो पांव पीछे खींच लेता था। भगवान रक्षा करते थे। अद्भुत भगवान प्रहलाद महाराज के चरित्र है। खैर हम कहाँ चले गए, हम खाली बात ये कर रहे थे कि भक्त लोगों को जो गोलोक जाने वाला उसको ही Hare Krishna मंत्र दिया जाएगा, वो भटकेगा नहीं। ये भगवान का ही अरेंजमेंट है कि हमें Srila Prabhupada और उनके अनुयायियों का, प्रमाणिक वैष्णवों का आशीर्वाद प्राप्त हुआ। It is not without reason English में कहा जाता है, बिना किसी कारण के ये नहीं हो रहा है। इस जगत में कोई भी कार्य बिना कारण के होता ही नहीं है। तो इसलिए क्या ये हम बोल रहे हैं, अपनी अनादि प्रवृत्त उपासना परंपरा से अनुकंपित होकर, ये हम लोग को परंपरा का ज्ञान, it's like descending, not like, it's not like, it is descending knowledge. ये, ये कृपा भगवान कृष्ण से होते होते हमारे पास आ रही प्रभुपाद जी के द्वारा, उनके प्रतिनिधियों के द्वारा। तो अब आप देख रहे हैं कि इस कृपा को प्राप्त करेगा तो व्यक्ति गोलोक विहारी कृष्ण का ही भजन करने में प्रवृत्त हो जाएगा, तो उनको गोलोक की भगवान की प्राप्ति होगी। अब अन्य परंपरा में जाएंगे जहां भगवान विष्णु की उपासना हो रही है तो वो विष्णु के प्रति आकर्षित हो जाएंगे, सीधी सीधी बात है।
ठीक है, हाँ, एक भक्त ने भेजा, द्वात्रिंशदक्षरम मंत्रम नाम षोडश षोडशकान्वितम प्रजपन वैष्णवो नित्यम Radha Krishna स्थलम लभेत। इस प्रकार से यहाँ पे लिखा है कि ये जो बत्तीस अक्षरों का मंत्र है उसमें सोलह नाम हैं, इनको प्रजपन जो बार बार वैष्णव जप करता है, नित्यम रोज करता है, तो Radha Krishna स्थलम लभेत। ठीक है, नेक्स्ट, पंद्रह मिनट बाकी है, लेकिन आज हम कर देते हैं प्रभुपाद जी के तात्पर्य तात्पर्य। यहाँ एक नोट दिया गया है, वैदुर्मणि एक होकर भी विभिन्न प्रकार के प्रकाश उत्पन्न करती है। यह क्यों बोला गया है? भगवान श्री कृष्ण एक हैं, लेकिन उनके विभिन्न विष्णु स्वरूप हैं, वह उनसे अभिन्न है, लेकिन भक्त के रस या भाव के अनुसार वह धारण कर, वो उनको उस प्रकार से देखते हैं। तात्पर्य, प्रत्येक व्यक्ति कृष्ण को उनके विभिन्न स्वरूपों में खोज रहा है। अब ये बहुत सुंदर बात है, इस पे प्रभुपाद जी एक लाइन आज बोले थे, मैं मतलब खुश हो गया था। अच्छा ये बताइए, कृष्ण सर्व आकर्षक है कि नहीं है? अब आप ये बता दीजिए कि आपको आकर्षक व्यक्ति आकर्षक लगता है कि नहीं? <laughs> अमेजिंग है ना। हम सभी लोग एक आकर्षक व्यक्ति देख रहे हैं, या तो बहुत सुंदर हो, या बहुत ज्ञानवान हो, या बहुत वैरागी हो, या इत्यादि जो शायद भगवान गुण है। तो सभी लोग कृष्ण को ढूंढ रहे हैं कि नहीं? Is it not brilliant? Everyone is searching for an all attractive person. हम सभी लोग, हम भगवान कृष्ण की बात नहीं कर रहा हूं अभी, हम सभी लोग किसी ना किसी से आकर्षित हो, या तो बहुत प्रेमी हो, या बहुत वैरागी हो, या ज्ञानी हो, जो भी आप ले लीजिए। तो किसी आकर्षक व्यक्ति की खोज हमारे जीवन में है कि नहीं बताइए? लेकिन क्या कृष्ण से अधिक आकर्षक कोई हो सकता है? नहीं हो सकता है। तो अब जो हमारी लालसा है एक आकर्षक व्यक्ति को प्राप्त करने की, उसकी अंतिम ऐसे पराकाष्ठा है भगवान श्री कृष्ण। वो जब कृष्ण मिलेंगे तभी हमारी वो जो लालसा है, जो लौल्य है, जो इच्छा है, वो संतुष्ट होगी। ठीक, भगवान श्री कृष्ण को अंशतः उनके निर्विशेष ब्रह्म ज्योति तेज में तथा प्रत्येक वस्तु के कण-कण में रहने वाले सर्वव्यापी परमात्मा के रूप में अनुभव किया जाता है, लेकिन कृष्ण का पूर्ण साक्षात्कार तो उनके शुद्ध भक्त ही कर पाते हैं। ब्रह्मेति परमात्मेति भगवान इति शब्दते। तो ये तो समझते ही हैं, एक बात मन में आ सकती है कि परमात्मा भी तो विष्णु तत्व हैं और भगवान है तो विष्णु तत्व है, तो अंतर क्या हुआ? अंतर ये हुआ कि परमात्मा का अनुभव करने वाला व्यक्ति केवल ये अनुभव करता है कि भगवान उपद्रष्टा और अनुमंता के रूप में है, देख रहे हैं और सैंक्शन कर ठीक कार्य कर सकते हो। लेकिन भगवान श्री कृष्ण से की, की से उद्भूत होने वाले सुख का अनुभव भक्त लोग अपनी ममता के द्वारा करते हैं। जब जो कि दास भाव से शुरू होती है, मैं कृष्ण का हूं और कृष्ण मेरे हैं, इस प्रकार की ममता, प्रेम होता है, तब भगवान से उद्भूत यानी भगवान से प्रकट सुख का अनुभव कर पाते हैं। हमने chaitanya charitamrata में बहुत स्पष्ट पढ़ा था। भगवान सामने भी हो, अगर ममता नहीं होगी तो सुख नहीं मिलता। और सामने भी हो की बात नहीं है, भगवान विग्रह के रूप में मंदिर में तो विद्यमान है, लेकिन ममता ना होने के कारण थोड़ा देर देखता है, फिर उसको कुछ नहीं महसूस होता है। आप ये मानते हो ममता प्रेम एक ही बात हो रही है? अरे किसी से प्रेम करते हैं तो उसे ममता नहीं हो जाती कि मेरा है मेरा है, ये बात। तो दास से रस से, दास भावना से यहां से शुरू होता है। तो इसीलिए भक्तों को विशेष साक्षात्कार भगवान का होता है। फलतः कृष्ण प्रत्येक व्यक्ति की अनुभूति के विषय हैं और इस तरह कोई भी और सभी अपने अपनी इच्छा के अनुसार तुष्ट होते हैं। ये समझ में आया? ब्रह्मज्योति भगवान से अभिन्न है। जैसे ये रोशनी बल्ब से अभिन्न है कि नहीं? बल्ब से अलग तो चल नहीं रही, लेकिन बल्ब नहीं है। अब देखो इसी मेरे सामने देख लीजिए ना, एक रोशनी दिख रही है आपको, उसके बाद इसमें एक बल्ब के ऊपर कवर लगा हुआ है, तो बल्ब का एक, एक ज्योति का एक हेक्सागन भी दिख रहा है यहाँ पे, और इसके पीछे एक बल्ब भी है। और जैसे हम सूर्य देव वाला एग्जाम्पल देखते हैं, सूर्य की रोशनी देखते हैं, सूर्य का गोला देखते हैं, और उसके पीछे सूर्य देव भी है। सूर्य देव को हम नहीं देख पा रहे हैं। तो कौन व्यक्ति कितना तुष्ट होना चाहता है, उसकी रेंज क्या, उसके अनुसार उसको प्राप्ति हो रही है। उसी विषय का आप अनुसंधान कर रहे हैं। सूर्य की रोशनी, सूर्य का गोला और सूर्य देव अलग अलग तो नहीं है, विषय तो वही है ना। लेकिन जिस समझ पा रहे हैं ना, ये यथा माम प्रपद्यन्ते, जितना जितना शरणागत है, कोई ब्रह्म के अनुभव करना चाहता है तो ब्रह्म का अनुभव भगवान देते हैं, जो परमात्मा का अनुभव करना चाहता है परमात्मा का देते हैं। आप समझ ही रहे होंगे कि परमात्मा वालों, परमात्मावादियों में सेवा की वृत्ति नहीं है। जैसे ममता होगी तो सेवा करना चाहेंगे, अग्रीड? ये तो ये तो कैच कर सकते हैं। जैसे ही किसी से ममता होगी उसको हम कुछ सेवा करना चाहेंगे, तो ममता नहीं तो सेवा नहीं करेंगे, देख रहे हैं अच्छा ठीक। जगत का दुख नहीं है। जो परमात्मावादी हैं, वहां पे बात आई थी क्या था, शांत रस में, शांत रस में जगत से विरक्ति और भगवान में आसक्ति है, लेकिन ममता नहीं है, ममता नहीं है। तो इसलिए वो सुख नहीं मिलता। और जितना जितना प्रेम बढ़ता जाता है उतना उतना भक्त को अधिक और सुख मिलता जाता है। समझ पा रहे हैं? ये था माम प्रपद्यन्ते ताम तथैव भजाम्यहम्। दिव्य जगत में भी कृष्ण अपने शुद्ध भक्तों के साथ दिव्य भाव से विनिमय करते हैं, जिस तरह की भक्त उन्हें चाहता है। कोई एक भक्त कृष्ण को परम स्वामी के रूप में चाह सकता है, दूसरा अपने सखा के रूप में, तीसरा अपने पुत्र के रूप में और चौथा अपने प्रेमी के रूप में। कृष्ण सभी भक्तों को समान रूप से उनके प्रेम की प्रगाढ़ता के अनुसार फल देते हैं। बहुत ध्यान से इस लाइन को सुनिएगा। जैसे जैसे प्रेम बढ़ता जाता है, या कह लेते हैं जिस अनुपात में भक्त का प्रेम बढ़ा हुआ है, सभी प्रेमी हैं, लेकिन जितनी मात्रा में अधिक प्रेम की प्रगाढ़ता है उतनी मात्रा में भगवान का प्रेम भी भक्तों को अनुभव होता है। लेकिन एक बात ध्यान देने वाली होगी कि जो सखा भाव के भक्त हैं उनको सखा भाव में पूरी तरह संतुष्टि है।
वो कभी अब वात्सल्य भाव में जाना नहीं चाहेंगे। ठीक है? भौतिक जगत में भी ऐसी ही विनिमय की अनुभूतियां होती हैं और वे विभिन्न प्रकार के भक्तों के अनुसार भगवान द्वारा संभाव से विनिमय की जाती हैं। इसका क्या मतलब है? इस जगत में रहते हुए भी भक्त अगर भगवान के भगवान के चरणों में प्रेम का जागृत कर लेता है तो उसको भी भगवान से वैसे आदान प्रदान मिल जा प्राप्त हो सकता है जैसा कि गोलोक में भगवान के पार्षद करते हैं। शुद्ध भक्त यहाँ पर और दिव्य धाम में भी कृष्ण का सानिध्य प्राप्त करते हैं और भगवान की साकार सेवा कर सकते हैं। इसको समझने का प्रयास कीजिए। ये वर्णन किया गया था दूसरे स्कंद में और वहां बताया गया था कि भक्त यहाँ पे श्रवण कीर्तन के जल के द्वारा अपनी भक्ति की लता को पोषित करता है और भक्ति की लता बढ़ती जाती है और फिर अंततोगत्वा ब्रह्मांड को भेद कर भगवान के चरण कमलों में लिपट जाती है और वहां पे उसका फल, पहले इसमें मंजरी आती है, कोपल कह लीजिए, वो भावावस्था है और उसके बाद वह फल फूल के रूप में आता है, इसे कहते हैं प्रेम फल। तो ऐसी अवस्था में भक्त यहाँ सीधे ही भगवान का संग प्राप्त करता है। कैसे? देखिए, भावावस्था में ही व्यक्ति को अनुभूति हो जाती है कि नाम भगवान से भिन्न है, अर्थात जो नाम भगवान में सुख है वही नाम में सुख है। तो अब बताइए कि कभी नाम करना बंद करेगा? अभी भी हम भगवान का संगत कर रहे हैं लेकिन समझ में नहीं आ रहा है, मतलब कुछ कुछ तो रस है जो अलग है, लेकिन अब प्रकट, प्रकट नहीं समझ में आ रहा कि ये भगवान है। दुनिया की चर्चा करते हैं, गीता की चर्चा करते हैं, लेकिन कुछ अलग है गीता को पढ़ना। नहीं, आप सभी लोग इस बात को स्वीकार करें, कुछ कुछ तो अलग है, कुछ तो अनुभव हो रहा है भगवान का, लेकिन प्रकट अनुभव नहीं हो रहा। लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ता जाएगा व्यक्ति को लगा अरे here it is Krishna, जैसे रसगुल्ला यहाँ है, ऐसा अनुभव हम लोग करते हैं ना, इस तरह से कृष्ण का अनुभव होगा। तो अब बताइए 24 घंटे क्या भगवान की भक्ति नहीं करता रहेगा? इसीलिए कह रहे हैं कि यहां पे भी और दिव्य धाम में भी कृष्ण का सानिध्य प्राप्त करते हैं। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, कृष्ण प्राप्य नहीं है, कृष्ण प्राप्त है। He is already available. हमें क्या प्राप्त नहीं है भगवान की? भगवान का प्रेम इस समय। अगर मेरे आंखें बंद कर दी जाएं ऐसे तो मैं, आप लोग सामने नहीं है क्या? सामने है, आंखें होते ही मैं तुरंत दिखने लग जाता है। ठीक है, कभी आप लोग संग हुआ कि आपकी माँ जब बहुत वृद्ध हो, मेरी माँ जब वृद्ध हो गई थी थोड़ा वो काम दिखने लगा तो कहती तुम मुझे ठीक से दिख नहीं रहे हो, जबकि मैं सामने खड़ा हूं। समझ में आ गया? तो दोष कहां पे बताइए? आंखों में दोष है। ये चीज है काफी इंटरेस्टिंग है, ये बात आप लोग कैच किए। कृष्ण प्राप्य नहीं है, प्राप्त है। अब ऋषिकेश प्रभु आपको मैं ढूंढूं कहीं जाकर इस समय, क्या बोलेंगे आप? मैं सामने तो हूं, ऋषिकेश प्रभु कहाँ हैं आप, कहाँ हैं? तो कहीं प्रभु जी आप गलत जगह देख रहे हैं, जरा गर्दन सीधी कीजिए। तो ये भक्ति का प्रोसेस गर्दन सीधी करने का ही है। हम भगवान से पूछे इधर विमुख हो, हो गए तो थोड़ा सा होता ना कि कभी कभी गलत हो जाए तो ऐसे गर्दन करने में थोड़ा दर्द होता है। तो ये सारा जो भक्ति का process is turning our face towards Krishna, यही प्रोसेस के पास जिस सामने हो गया तो भगवान नित्य विद्यमान दिखते हैं उसको। इस तरह वे उनकी प्रेमा भक्ति का दिव्य आनंद प्राप्त करते हैं भक्त लोग। किंतु जो निर्विशेषवादी हैं और जो जीवात्मा के अस्तित्व को मिटाकर आध्यात्मिक आत्मघात करना चाहते हैं, कृष्ण उनको भी अपने तेज में लीन करके उनकी सहायता करते हैं। तो स्पष्ट है, जो ज्ञानी लीन होना चाहते हैं लीन कर देते हैं भगवान उनको। एवं निर्विशेषवादी सच्चिदानंद भगवान को स्वीकार नहीं करते, फलतः वे अपने व्यक्तित्व को मिटाकर भगवान की दिव्य सगुण भक्ति के आनंद को प्राप्त नहीं कर पाते। देखा आपने, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं कि जो निर्विशेष ब्रह्म है उसमें जगत का दुख नहीं है, लेकिन कृष्ण की सेवा का सुख नहीं है, और जीव स्वरूपतः सेवक है। सेवा नहीं मिलेगी तो सुखी नहीं होगा। प्रभुपाद उसको बहुत सुंदर बताते हैं कि यहाँ पे लोग अंतरिक्ष में जाते हैं और फिर वापस क्यों आ जाते हैं? क्यों आए वापस? तुम चंद्रमा पे गए ना, काय को वापस आए? बताइए क्यों आएगा? आप अगर मान लीजिए हम लोग कहीं पे भी, जैसे मान लीजिए घर में रह रहे हैं, उससे बहुत अच्छा घर मिल गया तो वहां तो नहीं जा रहे ना वापस, काय को जाएंगे? मान लो पुरानी झोपड़ी में रह रहे थे और बहुत सुंदर स्थान पे चले गए तो वापस क्यों आओगे? आप लोगों का अनुभव है कभी हवाई जहाज में बैठने का? पता नहीं, हवाई जहाज में बैठना एकदम बोरिंग लगता है, बहुत बोरिंग लगता है। जब तक ना बैठो तब तो लगता है कि हाँ हाँ ठीक है, बड़ा अच्छा होता होगा ये वो, कुछ नहीं, सुपर बोरिंग लगता है। प्रभुपाद उसको उदाहरण को देते हैं। या आ, कभी आप लोग को जहाज पे चलने का मौका लगा हो समुद्र में, वो भी बहुत बहुत बोरिंग लगता है, क्योंकि लैंड पे रहना हम लोग को अच्छा, हमारे स्कूल लैंड के प्राणी है, बड़ा अच्छा लगता है। कभी बोर हो रहे हैं आप लोग जमीन पे बैठने से या रहने से? कभी, कभी बोर नहीं हो रहे। समझ में आया? तो किसी ग्रह में भगवान के धाम में जाएं और वहां पे भगवान की सेवा में लग जाएंगे तो हमेशा हमेशा के लिए लग जाएंगे, वापस कभी नहीं आएंगे। पता है, ये सब कुछ संभव है अगर हम श्रवण पक्का कर लें। इस जगत में आप बताइए, बहुत से लोग गृहस्थी में होते हुए भी आई ए एस की तैयारी करते हैं। मेरी दीदी कर रही थी, उसके दो बच्चे भी हो चुके थे। तो यानी एस्पिरेशन ये हमारे आश्रम पर निर्भर नहीं करती। स्वीकार करते हैं आप? मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, लालसा हमारे आश्रम पर निर्भर नहीं करती। लोग धनी होने की लालसा केवल ब्रह्मचारी करते हैं, नहीं करते, प्राय ब्रह्मचारी लोग नहीं करते हैं। कोई भी कर सकता है, लेकिन इसका सबसे कठिनाई, कठिनाई ये होती कि प्राय लोग गृहस्थ आश्रम में उनको सुनने को मिलता नहीं। ये कठिनाई है ना, दुनिया की बातें बहुत ज्यादा सुनते हैं तो सारी लालसा उधर चली जाती, सारा एफर्ट वहीं चला जाता है, इसलिए वो गृहम अंधकूपम कहा जा रहा है।
This is very very interesting. ये शिक्षा किसको दी जा रही है? अर्जुन को ना, क्षत्रिय है कि नहीं? और आप आगे देखें कैसे कैसे भक्त हैं, युद्ध होने वाला, कहते हैं हमें आपके बारे में श्रवण करने से तृप्ति नहीं हो रही, हमको बहुत अच्छा लग रहा है, हमको बहुत अच्छा लग रहा है। ऐसे हैं अर्जुन, अनन्य विषयात्मा नाम, बहुत अच्छा हमको लग रहा है। तो इस प्रकार से अगर कोई व्यक्ति भगवान के धाम में चला जाता है तो वापस नहीं आएगा, लेकिन अगर कोई निर्विशेष ब्रह्म में जाएगा तो हम लोग कई बार चर्चा कर चुके हैं, वो फिर वापस आता है। और इस जगत में लोग होते हैं बड़ी तपस्या करके बहुत उच्च स्थिति को प्राप्त करते हैं, जगत से विरक्त हो जाते हैं और फिर अस्पताल खोलते हैं। तो तुम जब बोल रहे हो कि जगत मिथ्या है, तो मिथ्या जगत में एक मिथ्या हॉस्पिटल क्यों खोलना चाहते हो? अर्थात सेवा की वृत्ति तुम्हारी संतुष्ट नहीं हुई है ना, ये बात। सेवा की वृत्ति की संतुष्टि, सेवा के द्वारा ही जीव सुखी होता है। अरे यहाँ भी जो इंद्रियों की सेवा कर रहा है तो उसके द्वारा इंद्रिय जनित सु, जो सुख मिलता है उसी लिए तो कर रहा है ना, जो थोड़ा भी मिलता हो। तो सेवक तो हम हमेशा ही हैं, कभी ना भूला जाए। तो यही प्रभुपाद समझा रहे हैं कि उसे भगवान की अपने व्यक्तित्व को मिटा देगा तो भक्ति का जो सेवा है, भक्ति का आनंद है, वह उसको नहीं प्राप्त होगा। कहाँ सुनाएगा कोई गीता, कहाँ सुनेगा हरि नाम, कहाँ सुनेगा? आप सभी के मन में तो धारणा रहती होगी कि कभी एक दिन आएगा जब हमारी पूरी अविद्या निवृत्त हो जाएगी तो हम बोलेंगे कि एक क्यों, एक बार आ, क्या सोलह क्यों, सोलह हजार नाम क्यों नहीं। अभी तो वृद्ध अवस्था में है, लेकिन जीरो तो नहीं होना चाहते ना। और बहुत सुंदर बात पर बात कहते हैं कि देखो जीरो संभव नहीं है, लेकिन जीरो कैसे संभव है? भगवान में इतना अपनी इच्छाओं को निवेशित कर दो कि अब अब माया की सेवा के लिए कुछ इच्छा रही नहीं। ये बात है। उनमें से कुछ जो निर्विशेष सत्ता में दृढ़तापूर्वक स्थित नहीं हो पाते, वे अपने कार्य करने की सुप्त इच्छाओं को प्रदर्शित करने के लिए इस भौतिक क्षेत्र में वापस आते हैं। इसी की व्याख्या कर रहा था मैं भी आपको। हॉस्पिटल खोल रहे हैं, कोई कहे कि आज हमने बड़ा अच्छा सपना देखा, क्या देखा आपने? अब हमारे एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल खोला, इसमें दस हजार आदमी का, का इलाज हो रहा था। क्या महत्व देंगे आप उसको? कुछ भी नहीं। और कोई बोलेगा भी नहीं इस तरह से, या फिर बोलेगा तो कोई इसको महत्व, वो खुद भी महत्व नहीं देगा। लेकिन यहां देखिए कितने बड़े बड़े इश्तिहार छापते हैं। इसका मतलब है कि अभी अभी भी जगत को वो बोल रहे हैं मिथ्या, लेकिन मिथ्या स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं। उन्हें वैकुंठ लोक में प्रवेश करने नहीं दिया जाता, किंतु उन्हें भौतिक लोक में कार्य करने का अवसर प्रदान किया जाता है। जो सकाम कर्मी हैं, भगवान उन्हें यज्ञेश्वर के रूप में उनके कर्मों का वांछित फल देते हैं। जो योगी हैं और योग शक्ति की खोज में रहते हैं, उन्हें योग शक्ति प्रदान करते हैं। दूसरे शब्दों में प्रत्येक व्यक्ति की सफलता भगवान की कृपा पर आश्रित रहती है और समस्त प्रकार की आध्यात्मिक विधियां एक ही पथ में सफलता की विभिन्न कोटियां हैं। अतः जब तक कोई कृष्ण भावनामृत की सर्वोच्च सिद्धि तक नहीं पहुंच जाता, तब तक उसके सारे प्रयास अपूर्ण रहते हैं, जैसे कि श्रीमद् भागवत में कहा गया। थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए। अगर आप लोगों ने बहुत ध्यान से देखा हो तो प्रभुपाद जी ने विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर, श्रील बलदेव विद्याभूषण पाद और श्रील श्रीधर स्वामी की टीका सबको एक साथ मिलाकर लिखा है।
उन्होंने दो प्रकार के ज्ञानियों का वर्णन भी कर दिया, एक ज्ञानी जो ब्रह्म में लीन हो गया और एक ज्ञानी जो वापस गिर गया। उन्होंने भक्तों का वर्णन भी कर दिया और जिस रूप में भगवान के भक्त उनको देखना चाहते हैं वो भी वो भी प्रस्तुत कर रहे हैं, देख लिया, सारे पॉइंट्स हम लोगों ने कवर किए थे। और उसके बाद उन्होंने प्रभुपाद ने यह भी बता दिया कि जो सकाम कर्मी हैं, जो अन्य अन्य इच्छाओं से अन्य लोगों की पूजा करते हैं, तो वह भी उनको भगवान की कृपा से उनको भी वो सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं। तो अंततोगत्वा सभी लोग उपासना भगवान की ही कर रहे हैं विभिन्न विभिन्न रूपों में, और भगवान उनको अनुग्रह उसी रूप में कर रहे हैं जिस प्रकार से वह जिस पथ का वह अनुगमन करते हैं। शायद उम्मीद है कि आप लोग प्रभुपाद जी तात्पर्य को समझ गए। लेकिन जब तक व्यक्ति कृष्ण भक्ति को नहीं प्राप्त होता है तब तक वह अपूर्ण है। इसीलिए कह रहे हैं यहाँ पे अकामा सर्व कामो वा मोक्ष कामा उदार धी तीव्रेण भक्ति योगेन यजेत पुरुषम परम। मनुष्य चाहे निष्काम हो या फल का इच्छुक हो या मुक्ति का इच्छुक ही क्यों ना हो, उसे पूरे सामर्थ्य से भगवान की सेवा करनी चाहिए जिससे उसे पूर्ण सिद्धि प्राप्त हो सके, जिसका पर्यवसान कृष्ण भावनामृत में होता है। क्या मतलब है इसका? अकामः, उसके हृदय में कोई कामना नहीं है, कोई कुछ नहीं चाहता भगवान से, निष्काम भक्त है। सर्व कामो वा, अब कॉन्ट्रास्ट मार दिया एकदम, एकदम इसे इंग्लिश में कहते हैं कॉन्ट्रास्टिव जक्स्टापोजिशन, दो विपरीत बातें बोल रहे हैं, अकामा और सर्व काम। और श्लोक बोल रहे हैं श्रील शुकदेव गोस्वामी जो हाईएस्ट लेवल के अकाम डिवोटी हैं, और वो सराहना कर रहे हैं उस भक्त की जो कृष्ण का भजन कर रहा है। क्या कैसे कर रहा है जरा देखिए, अकामः सर्व कामो वा, चाहे तो वो निष्काम है या फिर सारी कामनाओं से युक्त है, जो भी आप सोचो इच्छा ये हो सकती है, उस, उस हर प्रकार की इच्छा से युक्त है। दिति ने इंद्र को मारने की इच्छा से भगवान विष्णु का भजन किया, अपने ही सौतन कह सकते हैं, अपने, अपने ही पति के लड़के को ऐसे कह लीजिए, वो भी देवता रूपी, देवता रूपी नहीं, देवता, देवताओं का सिरमौर, उन, उनको मारने की इच्छा से भगवान का भजन किया तो उनका हृदय पवित्र हो गया। मोक्ष काम उदारधि, और जो इस जगत से मुक्त होना चाहते हैं, तो मोक्ष का, मोक्ष कामी हो सकता, कहते नहीं हम तो कुछ नहीं चाहते, हम तो केवल मोक्ष चाहते हैं। कहते नहीं, मोक्ष का मतलब क्या है? अपने दुख की निवृत्ति और अपने सुख की प्राप्ति। इसमें कृष्ण का तो सुख है नहीं, तो सबसे बड़ी भोग की इच्छा है। आप लोगों को याद हो तो इसकी व्याख्या हम लोग पढ़ चुके थे, बड़ा रुचिकर थी वो। तो कह रहे हैं कि फिर भी उदार दी, अगर उनकी बुद्धि बहुत उदार है, बहुत विस्तृत है, तो तीव्रेण भक्ति योग, तीव्र भक्ति के द्वारा, अर्थात पूर्ण रूप से भगवान की भक्ति के द्वारा ही यजेत पुरुषम परम, भगवान परम पुरुष भगवान श्री कृष्ण का भजन करेंगे। अब देखिए, समझने का प्रयास कीजिए, भगवान की भक्ति इतनी अद्भुत है कि भगवान अपने आप में परम पवित्र है। तो भक्ति के द्वारा जब भगवान का संपर्क प्राप्त होता जाता है तो जीव अपने आप ही शुद्ध होता जाता है, अंततोगत्वा भगवान में पहुंच जाएगा। इसीलिए प्रभुपाद कह रहे हैं अनुवाद में कि जिसका पर्यवसान कृष्ण भावनामृत में होता है। अगर व्यक्ति आज भक्ति करना शुरू किया है, और हर व्यक्ति सर्व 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 काम होता है, मोस्टली लोग सर्व काम होते हैं, हर प्रकार की इच्छा होती है, लेकिन उसको निरुत्साहित नहीं होना चाहिए। भगवान की भक्ति अपने आप ही उसको विमुख कर देगी, अन्य सभी जो भी इच्छा लेकर के आया तो उसको उसे विमुख कर देगी, उसको उसको मिलेगा, भगवान देंगे भी, लेकिन बाद में उसको अनमनस्क कर देंगे। तो अंततोगत्वा वह अकाम ही हो जाएगा। तो इसलिए उदारधि, उदारधि का मतलब उसको समझ में आ गया कि सर्वश्रेष्ठ भगवान श्री कृष्ण है और उनकी उपासना करने से मुझे सारी सिद्धि मिल जाएगी। तो बहुत अत्यधिक उन्नत बुद्धि का या कहें अग्रसर बुद्धि का द्योतक है। बहुत अच्छी बात है, भगवान का bhajan करना चाहिए और कभी नहीं सोचना चाहिए कि हमारे हृदय में ये इच्छा है तो भगवान हमको तिरस्कार कर देंगे। कभी नहीं, कभी भी नहीं तिरस्कार करेंगे। ये अपने जीवन में आप ट्राई कर लेना। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि अपराध करो, कुछ नहीं, वैष्णव का अपराध नहीं करना चाहिए, गलती कुछ भी हो लेकिन भगवान की भक्ति करते रहना चाहिए। वैष्णव का अपराध नहीं करना चाहिए ऑब्वियसली, वो तो फिर दिक्कत हो जाएगी। लेकिन आप लोग कौन सा वैष्णव अपराध करने वाले हो, मैं खाली बोल रहा हूँ कि that if you can avoid it, भगवान की भक्ति करने बहुत तीव्र प्रगति होगी। तो बहुत अच्छा लगा हमको इस श्लोक की चर्चा आप लोग संग करने में, उम्मीद है कि आप लोगों को भी अच्छा लगा। कल से अगले श्लोक की चर्चा की जाएगी, कोई प्रश्न भक्तों का है नहीं, so will stop here. Shrimad Bhagavad Gita की जय, Srila Prabhupada की जय, our dear Lord Shri Krishna की जय, ताई गौर प्रेमानंदे।